आज हम परहेंगे inverse of matrix, matrix जो है quantum chemistry का एक mathematical concept है, जो semester exam के point of view से important है, ये जो है आपको दो नमबर, तीर नमबर के questions में आता है, matrix निकाने के लिए, और inverse of matrix भी जो है एक बहुत important topic है matrix में, इससे पहले matrix का, मैं basic concept, क्या है matrix का, addition, subtraction, multiplication कैसे करते हैं, matrix का, मैं वीडियो बना चुका हूँ, discuss कर चुका हूँ, आपको नीचे link मिल जाएगा, अब जाके पहले वो वीडियो देख सकते हैं, तो inverse of matrix क्या होता है, इस वीडियो में हम देखते हैं, तो आपको जर्यली पता है matrix equal to A होता है, A से represent किया जाता है, जैसे आपको question आया, कोई भी A equal to हम, हमको जो है matrix पिया जाएगा, matrix मतब rectangular, जो rearrangement होता है, numbers का, एक, दो, तीन, इस प्रकाव, इसको matrix कहा जाता है, लेकिंग, inverse of matrix क्या होता है, inverse of matrix, A inverse minus one होता है, तो इसको, जो है, ये inverse of matrix कहलाता है, मतब जै determinant, ये जो है, determinant का sign है, symbol है, ठीक है, अगर इस प्रकार से दिया है, तो हम समझ जाएंगे कि determinant करना हमको, तो उसी प्रकार, अगर A inverse minus one दिया है, तो हमको समझ जाना है, कि किसी भी matrix का A की घात में minus one है, तो हमको उसका inverse निकान ला है, तो inverse क्या होता है, when we multiply a matrix by its inverse, we get the identity matrix, ठीक होता है, तो हम इस वीढिए में देखेंगे, two into two matrix, two into two matrix, जो है matrix 2 परकार के, या 3-4 परकार के भी होंगे, two into two, मादलब दो order वाला matrix होता है, three into three, मतलब तीन order वाला matrix होता है, तो generally, two into two matrix, और three into three matrix, जो है हमारा semester exam के point office, important है, तो हम उसी को देखेंगे 2 into 2 matrix मतलब यहाँ पर दो रो है और दो कॉलम है ठीक है यह है 2 into 2 तो यह हमारा जो है questions है तो यह minus 1 है मतलब यह inverse है matrix of inverse है तो इसको represent किया जाता है 1 upon ad minus bc मतलब यह determinant करेंगे यह कोई भी है हमारा element है तो इसका पहले determine करना है हमको तो a into d और b into c करना है determine one upon यह determinant लिखना है उसके बाद जो हम को स्टक के अंदर हमको क्या करना है यहाँ पर एक rule आपको follow करना है swap the position of a and d मतलब यहाँ पर a और d का position अगर a और d के position में कोई भी है आपका element है तो उसको position change करना है उसका मतलब a d के जगा और d जो है a के जगा में आ जाएगा और second क्या करना है हमको इन दोनों के आगे में जो d और c के जगा जो भी element होगा उसके आगे में हमको negative sign put करना है ठीक है तो इसका general आपको एक rule याद रखना है swap the position of a and d put negative sign in front of b and c and divided everything by determine अब इसको फिल सॉल्फ करने के बाद जो भी आएगा हमको हमारा element सभी elements को जो है determine से हम जो है उसको divide कर देंगी तो हमारा answer आ जाएगा example से आपको better समझ में आएगा तो एक example देखते हैं हमारा example पहले हमारा दिया गया है a equal to हमारा 4,7,2,6 यह हमारा matrix है ज़र लिए आपको question ऐसे दिया जाएगा अब इसको हमको inverse निकालना है तो inverse के form में change करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा a-1 लिखना पड़ेगा a को ठ determine निकालते हैं तो इसका 3 गुणा करते हैं हमलब 4 को 6 से गुणा 7 को 2 से गुणा तो हमका determine निकल जाएगा हमारा determine निकल जाएगा तो अब इसको क्या करेंगे इसमें जो हापको position चेंज करना है 4 और 6 का position चेंज करना है 4 के जगा 6 और 6 के जगा 4 आ जाएगा और इन दोनों क के आगे जो है मानस साइन पुट करना है तो ये इसको एजटीस रहने देंगे हम एंवर्स के फॉर्म में चेंज करने के बाद अब इसका डी टर्माइन निकालेंगे determinant करना बहुत easy है आपको तिरे पूरा बस कर देना है तो हमारा यह inverse का आ जागा 24-14 तो हमारा determine निकलेगा 10 ठीक है तो इसका determine निकाल रहे हैं हम लोग matrix determine तो हमारा 10 आ रहा है अब क्या बोलता है कि जो determine आएगा उसी से हमको जो है यह अंदर कोस्टर के अंदर जो हमारा position change करेंगे swap करेंगे और minus लगाएंगे तो उसी में जो हमको divide कर देना है जो determine आएगा तो हमारा एंवर्स यह answer आजाएगा इससे इसको एक बार भाग देंगे इसको से इसको मलब जितने कोस्टरिंग में जितने भी elements होंगे सभी को 10 से भाग देंगे मतलब जितना जो भी determine आएगा तो हमारा answer आजाएगा तो यही था इस example को I hope कि आपको समझ में आएगा एक और example लेते हैं ताकि आपको better समझ में आजाए example दो वही है आपका two into two matrix वाला है equal to हमारा three three two minus two minus one यह हमारा दिया गया है इसका हमको inverse निकालना है तो inverse निकालने के इसको inverse के form में change करेंगे तो a minus one is equal to one upon determined करेंगे दोनों का तीरे गुणा करेंगे और इसका क्या करेंगे position बस change करना है आपको एक इधर minus one इधर जाएगा 3 इधर आएगा दोनों के आगे minus put करना है तो दो क्या आगे पहले से minus है तो एक और minus करेंगे तो दोनों minus minus into minus हमारा plus आजाएगा और इसके आगे minus हम put करेंगे तो equal to one upon इसका determinant क्या निकलेगा 3 into 3 into minus 1 तो हमारा minus 3 plus 4 3 हमारा plus 1 आजाएगा determinant इसको निकालेंगे तो मदब 1 आया है और यह क्या है minus 1 minus 2 और 2 और 3 यह एज़िए इसको आएगा अलब पोजिशन चेंज करने के बाद और minus sign लगाने के बाद अब हमारा determinant इसके निकाला है plus 1 निकला है तो इससे जो है इसके जितने भी elements है कोंस्टर के अंदर उसको भाग देना है तो एक से एक को भाग देंगे तो agities आएगा कोई changes नहीं होंगे तो a inverse हमारा यह answer आगया minus 1 2 minus 2 upon 3 यह इसका जो है answer है divided everything by determinant 1 ठीक है यह बस है मतलब बहुं सिंपल है reverse 2 into 2 का आपको बस यह simple से rule यह रखना है so if the position मतलब आपको कोई भी दिया है जैसे 2 into 2 का अगर आपको example दिया है तो पहले आपको जो है इसका position change करना है और इन दोनों के आगे जो है minus लगाना है और पहरे इसको determine करना है one upon determine निकालना है उसके बाद इसका position change करना है और उसको minus लगाना है फिर इसको solve करने के बाद determines करनूत बाद जो determine में answer आएगा उसको आपको इससे जह है भाग दे देना है आपका answer आजाएगा बहुत easy है तो बस यही था इस topic का analysis inverse of matrix I hope कि आपको समझ में आया होगा आगे हम 3 into 3 जो 3 order का matrix है उसको देखेंगे तो आगे की videos देखन पाने के लिए पिलीज सपोर्ट कीजिये like share and subscribe to my channel and thank you so much for watching